Like, share, subscribe and click on the bell icon to never miss an update from Epic.
खजाने अनगिनत और अनमोल, ये भारत के कोने कोने में छिपे हुए हैं। ऐसा ही एक खजाना है हमारी सभ्यता का खाना, जो सदियों से लोगों को जोड़ता आया है और रंजिशों को मिटाते आया है। लेकिन खजानों की तरह ऐसे कई खानों की रेसिपीज है जो कहीं खो सी गई है। इन्हीं Lost Recipes की खोज न सिर्फ हमें पूरा इंडिया घुमाएगी, बल्कि कल्पना से परे जायकों से रूबरू करवाएगी। इन रेसिपीज को सिर्फ किताबों, कहानियों और यादों में नहीं, बल्कि हर किचन में होना चाहिए। Lost recipes. समुद्र से भी नीला आसमान और ये विशाल पहाड़ यहाँ एक दूसरे के साथ लुका छुपी खेलते हैं और पास ही नदी अपने गाने गुनगुनाती है। यहाँ निसर्ग अपने सबसे खूबसूरत रूप पेश करता है और क्यों नहीं, आखिर ये है देवभूमि Uttarakhand. ये है Uttarakhand का गढ़वाल इलाका। कहते हैं गंगा और यमुना दोनों ने यहाँ गढ़वाल में जन्म लिया है और इधर के लोगों का मानना है तीसरी महानदी खोई हुई सरस्वती ने भी गढ़वाल में ही जन्म लिया है और इसका सार हुआ करती थी ये टोंस नदी। आज हम इसी नदी के किनारे धुनी गांव में आए हैं और एक खोई हुई चीज ढूंढने, एक लॉस्ट रेसिपी।
मेरे गांव में आने पर आपको ये ट्रेडिशनल कैप मैं आ, आपको भेंट करता हूँ।
Thank you, बहुत बढ़िया। वैसे मैंने सुना है कि यहाँ पे पांडव और जो कौरव थे उनका भी यही जो नाता है वो यहीं से जुड़ा हुआ है, इसी इसी एरिया से जुड़ा है। ये सही बात है?
बिल्कुल सही पढ़ा, सही पढ़ा आपने, बिल्कुल सही। यहाँ देवी देवताओं की पूजा तो होती है, पर पांडव और कौरवों की पूजा भी होती है यहाँ जी।
भी होती है जी
यहाँ प्रत्येक गांव में पांडवों के मंदिर बने हुए और पांडव नृत्य होता है। और यहाँ एक स्वर्गारोहणी पिक भी है जिसको युधिष्ठिर पिक कहते हैं।
जी, राइट।
सारे पांडव वहीं युधिष्ठिर पिक में गए, वहाँ मेडिटेशन किया और वहीं से स्वर्गारोहणी इसीलिए कहते हैं, वहीं से मेडिटेशन कर।
वाह, वैसे जगह तो बहुत मेडिटेटिव ही है, लेकिन मैंने और देखना आपके गांव का मतलब रहन सहन, लोगों का खाना वगैरह, तो अगर आप साथ चलें तो हम देख।
बिल्कुल बिल्कुल, चलिए सर मेरे साथ चलिए, आपको यहाँ का ट्रेडिशनल फूड और यहाँ के लोक संस्कृति आपको दिखाते हैं।
आइए आइए आइए।
कोई भी एरिया का क्विजीन जो है लोकल सीजनल लोकल प्रोड्यूस पे डिपेंडेंट होता है और uttarakhand ka khana जो है over centuries has evolved based on what was locally grown. जैसे कि हमारे तड़के में हम जखिया डालते हैं जो लोकली उगता है, आ, क्योंकि मस्टर्ड तभी इतना आ, मिलता नहीं था। हम आ, मंडवा आ, खाते हैं। मंडवा is called नाचनी और रागी, it's an ancient grain. तो हम बहुत सारे लोकली ग्रोन मिलेट्स खाते हैं। मंडवे की रोटी होती है, लोकल लाल भात होता है, एक झंगोरा होता है जिसकी आ, जिसका पलेव या छेंचा बनता है जो पॉरेज होता है। आ, तो ये सारी चीजें जो थी वो लोकली हमको आ, हम अपने फार्म्स में ग्रो करते थे और उसी में हमारा क्विजीन इवॉल्व हुआ है।
तो हम आ पहुंचे हैं या आप बैठे हुए हैं दोनी गांव के एक बहुत ही खूबसूरत से घर में और एक बेहद खूबसूरत किचन में, और कमला देवी जी मेरे साथ हैं, मामा जी, सबके मामा जी हमारे साथ हैं, और हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही पुरानी और ख़ास लॉस्ट रेसिपी, हाँ खोई हुई रेसिपी, जिसका नाम है, क्या है नाम, क्या था?
सीधा Seeda roti,
Seeda roti। बहुत ही एक दिलचस्प सा नाम है। तो ये बताइए मामा जी कि ये जो ये Seeda roti है, इसकी क्या क्या कहानी है, मतलब इसके पीछे क्या है, ये रिवाज क्या है इसका, या क्या था?
सीधा रोटी ये पहले पुराने लोगों ने ये इसको स्टार्ट किया था, क्योंकि विंटर में बहुत बर्फ पड़ती थी यहाँ, तो जो विंटर के फेस्टिवल होते थे हमारे, उसके अलग अलग दिन में अलग अलग भोजन बनता था।
हम्म हम्म
जैसे बाड़ी हुआ, फिर दूसरे दिन शायद
अच्छा, तो विंटर में बड़ी ज्यादा ठंड नहीं होती यहाँ पे, मतलब एकदम बर्फ?
होती है बहुत बहुत, इसी इसीलिए तो ये स्ट्रॉन्ग फूड बनता है, बहुत स्ट्रॉन्ग है।
अच्छा।
इसमें ओपियम दाना जा रहा है, उसमें अखरोट जा रहा है इसमें, और उसमें गुड़ जा रहा।
अच्छा, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक तो कितना पौष्टिक और हेल्दी होगा और दूसरा कितना टेस्टी बनके निकलेगा खाना, करेक्ट ना?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
चलिए, तो अब मेरे ख्याल से आ, मामा जी क्या बोलते हो, शुरू करें?
हाँ जी।
कमला जी शुरू करें इनको, इसको बनाना।
हाँ ये करना।
सबसे पहले क्या करना है?
चावल का आटा।
चावल का आटा, तो आप इसे गर्म पानी में डाल के पकाएंगे।
हाँ हाँ जी।
ऑल राइट जी, चलिए। कमला जी ने चावल के आटे को डाल दिया है और अब वो इसे आटे को पकाएंगे पानी के साथ।
तो कितना पानी और कितना चावल का आटा अगर घर में लोग इसे बनाना चाहें?
एक किलो आटा है, एक किलो, तो उसमें आधा लीटर या छः सौ ग्राम के आसपास।
हम्म छह सौ, अच्छा ओके, आधे से थोड़ा ज्यादा पानी और एक, हाँ, और अच्छा बॉईल होके फिर हाँ ठंडे में रहे।
हाँ छः सौ, थोड़ा ज़्यादा। हाँ, अब बॉयल होना चाहिए ठंडे में। हाँ जी,
कमला जी आपको लग रहा है ये हो गया पक्का?
हाँ जी।
हाँ
हाँ पका हो गया।
हाँ जी, निकालो जी।
ऑलराइट जी।
जी अभी सही हो गया।
ओह वाह, तो कमला जी ये तो पक चुका है, अब क्या करना है अगला?
हाँ जी। अब ये आटा डालना है इसके ऊपर।
अच्छा, अब ये गेहूं का आटा, ओके
हाँ जी, इसके साथ गूंदा जाएगा।
हाँ तब गूंदेंगे।
चलिए
ये गेहूं के आटे से और सॉफ्ट हो जाता है और उसमें टेस्ट आ जाता है, काफ़ी अच्छा टेस्ट हो जाता है।
जी, बिल्कुल बिल्कुल, गेहूं का इसमें टेस्ट
जी जी। और जिसके जो चपाती बनती है, यदि हम खाली चावल के आटे की बनाए तो वो उसमें थोड़ा दरार आ जाती है, थोड़ा हाँ हाँ सॉफ्ट करने के लिए हाँ इसको डाला जाता है।
जी, हम्म बिल्कुल, because सूख जाता है बहुत ज्यादा, इसमें थोड़ा जी सॉफ्ट हो जाता है। हाँ तो कमला देवी जी हो गया ये?
हाँ जी। हाँ जी हो गया।
हाँ अब क्या करेंगे जी, हो गया ये तो।
अब ये फिर दाना बनानी पड़ेगी, पाक भूननी पड़ेगी।
अच्छा, उसको भूनना है, तो जो अफीम का जो दाना है अभी हम इसे भूनेंगे। चलिए भूनते हैं इसे।
Poppy seed probably very local to Tons Valley because वहाँ पे बहुत ठंड होती है और इसको हम यूज करते हैं विंटर्स में generally. We add it to our food to warm the body in a very cold environment.
रंग तो बदल गया।
हाँ जी,
तो ये हो गया हमारा पोस्तों का जो दाना है ये भुन चुका है और अब चलिए पिसा जाएगा इसको।
ये पिसा जाएगा।
वाह, ये हुई ना बात। अब सर्दियों के लिए मैं समझ रहा हूँ क्यों ये अच्छी चीज़ है। नहीं, अखरोट भी है इसमें, पोस्तों का दाना भी है इसमें जी, और अब मीठा डालेंगे इसमें, यानी कि गुड़, ये भी हो गया है ना।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
वाह, ओके जी।
और इसको कटोरे में लेके एक चुटकी लूण खा लेना।
तो ये गया नमक, चुटकी भर सा नमक।
मिला तो गुड़ को पिघलाने के लिए थोड़ा पानी डालना पड़ता है गुड़ जी, वो रोटी के अंदर एकदम सेट हो जाएगा।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सेट हो जाएगा,
एक चॉकलेट के जैसे अंदर लग जाएगा ये पूरे में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इनको चेक कराओ थोड़ी देर, ताकि अटके ड्राई गुड़ नहीं मारे तो हाँ थोड़ा सा दो उनको।
थोड़ी सी दीजिए, थोड़ी सी दीजिए,
ये इसमें देखिए, हाँ ये आप इसको चेक कीजिए।
थोड़ा सा। या हम्म, बहुत बढ़िया जी, वाह मजा आ गया।
हाँ जी, ये नमक और गुड़ का टेस्ट आ रहा होगा ना जिसमें आप ही बना रहा हूँ।
हम्म, गुड़ नमक और ये पोस्तों, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
हाँ जी, पोस्त का। हाँ जी जी जी
चलिए, तो अब हमने रोटी को बनाना है स्टफ करके, है ना?
जी जी पानी रखेंगे सर जी जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी ये पानी रखना है इधर बस।
हाँ, पहले ये पानी रखना है उबालने को। ओके जी, ये लो।
अब इसके बाद फिर ये जो बम्बू का बना हुआ जाल और रिंग फिर इसके अंदर वो सेट होगा वो कमला जी, हाँ कमला जी, क्योंकि ये इस पतीले में ये बम्बू का जाल बनाना जरूरी नहीं तो और रोटी पिघल जाएगी जी।
हम्म हम्म, ये ओके। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पानी टच हो जाएगा ना उसे।
हाँ जी हाँ जी।
हाँ, पानी टच नहीं होना चाहिए।
अब पत्ता वाला ये नींबू के पत्ते जी, हाँ जी, एक फ्लेवर देगा जी।
हाँ, तो इसकी खुशबू आएगी अच्छी सी। हाँ ठीक है, और अब ऊपर का लेयर है ना
हाँ जी जी जी। अब इसके ऊपर ये जाए, हाँ जी हाँ जी, जिसके ऊपर ये अभी वो Seeda roti रखी जाएगी।
रखा जाएगा जी।
हाँ जी
Dhan is a very important part of religious festivals. ये डिश जो है मेरे हिसाब से is a winter festival dish and the the सुगंधी धान जो इसमें यूज की गई है is symbolic of that festival.
चलो अब क्या करना है, इसको ढकना है, ढक दीजिए, ढक दीजिए।
हाँ।
तो हमारा ये जो है ये स्टीमर जो है तैयार हो चुका है। तो अब अब रोटी फाइनली, अब हम रोटी बनाएंगे। बनाइए जी, बनाइए। ये आ गया, वाह। ये ये दे दीजिए, लाइए। ओके, तो बेसिकली ये इसमें हमने मिश्रण भर दिया है, दोनों रोटियां मिला दी हैं।
जी बिल्कुल चिपका दिए ये। हाँ जी, अच्छी तरह
अब हम अब हम इसके मतलब जो कोने हैं, एजेस जो है, इनको हम हाँ मतलब एक तरीके से मतलब साथ में सील कर दे रहे हैं।
चेक कर रहे हैं। जी जी हाँ
और ये करने के बाद में अब मामा जी जो है इसकी ये बनाएंगे डोरी डिजाइन।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
ये हमारी ये जो रोटी है ये पकने के लिए तैयार है।
Seeda Seeda roti तैयार है कमला जी को।
ये लीजिए, आप वहां रख लीजिए, दूसरी वाली मेरे को दे दीजिए।
ये लो सर, ये तैयार हो गई जी।
ये हो गया। हाँ हाँ, ये लीजिए, अब इन्हें पकाएं।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, डालो जी इनको।
गढ़वाल में एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रथा है जिसमें हम काफ़ी सारे फ्रेग्रेंट लीव्स में आ, खाना बनाते हैं। तो कोई भी सिट्रस प्लांट का जो लीफ है वो बहुत फ्रेग्रेंट होगा because उसमें सिट्रस के एसेंशियल ऑयल्स होते हैं। Ties in to the traditional aspect of जो मिलता था उसको हम इस्तेमाल करते थे। तो हल्दी के पत्ते भी यूज होते हैं, मौसम्बी के पत्ते, माले के पत्ते। All these leaves are used in various ways to add fragrance and flavor to the food.
हाँ जी, ये हो गई जी।
अच्छा जी, कितनी कितनी देर लगेगी पकने में?
दस पाँच मिनट लगेंगे,
पाँच दस मिनट।
हाँ पाँच
हाँ, और फिर ये होंगी बिल्कुल तैयार।
तैयार हो गए।
वाह वाह, पाँच दस मिनट और फिर हम अपने Seeda roti को
परोसेंगे बिल्कुल
और खाएंगे।
Seeda roti आज हम इतना कॉमनली देखते नहीं है गढ़वाली घरों में, क्योंकि उनको बनाने में टाइम लगता है या टेक्निक्स डिफिकल्ट है जो लोग ने लोगों ने पास ऑन नहीं की है नेक्स्ट जनरेशन को, आ, कोई दिखाने वाला नहीं है। That's why they are becoming lost recipes.
तो फाइनली हमारी जो Seeda roti है वो तैयार हो चुकी है। क्यों मामा जी, बढ़िया लग रही है ना?
जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हाँ, और अब हमने इसे टेस्ट करना है और फिर खाना है, मतलब खाना है इसे।
बिल्कुल बिल्कुल। ये लो, मैं आपको देता हूँ गरम गरम।
हाँ,
ये लो सर
इसके अंदर अब देखिए कितने बढ़िया से ये पिघल चुका है, स्टीम हो चुका है भाप लगने के बाद, बहुत बढ़िया लग रहा है। एक्चुअली कोई डिशेज ऐसी होती हैं जो आप खाते ही मतलब ऐसा महसूस होता है कि ये आजकल के ज़माने की नहीं है। जो मिश्रण बनाया है आपने बिल्कुल परफेक्ट बना है, गुड़ और वो पोस्तो दाना उसका फ्लेवर है, और ये बिल्कुल क्रीमी सा हो गया। ये देखिए, एक तरीके से जैसे बोल रहे हैं ना, गुड़ का चॉकलेट जैसे होता है ना, हाँ, पिघल के, बिल्कुल अखरोट का भी, और बहुत ही जैसे बोलते हैं बाहर का जो आटा है वो एकदम मतलब मुंह में डालते ही घुल जाता है।
जी, अखरोट
एक बेहद स्वादिष्ट डिश है और बहुत प्राचीन पुरानी है और मेरे ख्याल से ये सही रेसिपी हमने चुनी है क्योंकि यहाँ के लोगों के इतिहास और कल्चर से ये
रिलेटेड है।
जुड़ा हुआ है ना।
जी जी बिल्कुल सही बात।
ये अपना Seeda roti और ये है हमारा दूनी गांव। Thank you.
Welcome sir.
Himalaya के पहाड़ कई रंगीन कहानियां अपने पास महफूज रखते हैं और इन कहानियों को खुरीद कर सबके सामने लाते हैं यहाँ के रहने वाले बंजारे, ये भेड़ी वाले, जिनकी मंजिल और जिनके रास्ते हर दिन अलग होते हैं। और आज इन्हीं के साथ हम बनाएंगे एक खास लॉस्ट रेसिपी।
हम खड़े हैं आज Tons Valley में और आज हम एक शेपर्ड कम्युनिटी है यहाँ की, उनकी एक खोई हुई रेसिपी बनाने वाले हैं, है ना प्रधान जी?
जी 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 सही है जी।
सही है ना? तो आइए, आपका नाम?
देवीराम।
कैसे हैं आप?
जी सर।
आदित्य, आइए बैठिए। तो बैठ जाएं?
जी बैठे
बैठो सर, बैठो
हाँ।
बैठे आप।
बैठो सर।
अच्छा, तो ये तो बताइए कि आप लोगों की मतलब जिंदगी कैसे बीतती है, मतलब आप क्या करते हो? पहाड़ों में होती है, कैसे होती है?
कैसे भी मतलब हम तो मतलब पाँच पाँच छः छः महीने पहाड़ में ले जानी पड़ती है, मतलब बच्चे कभी छः छः महीने रहना पड़ता, पहाड़ में रहना पड़ता कभी मतलब जी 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 ऊपर छः छः महीने जी।
छह छह महीने आप ऊपर ही रहते हो, तो वहां पे तो फिर खाने को मतलब ये तो कोई
खाना क्या कभी मतलब जैसे जानवर है कभी बकरा मार देता, बकरे मार देता, फिर उसका मीट निकालते, फिर उसको सुखाते हैं, बकरे को मीट सुखा के फिर रख देते उसको। लाओ जरा मीट लाओ अंदर जरा
है आपके पास?
जी है हमारे पास।
जी लाया जी, लाओ जरा लेके आओ।
स्मोक्ड है ये।
जी जी
तो इस सूखे हुए मीट को देख के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी प्राचीन और पुरानी कम्युनिटी या समुदाय है और यहाँ के लोग यहाँ के जीव जंतुओं पे कितने निर्भर है एक तरीके से।
जी जी जी
जी जी जी सर।
करेक्ट ना? है ना? आपके आपका जो जीवन है ये इन पे निर्भर है
निर्भर है सर,
निर्भर है जी,
और इनका जीवन आप पे।
पर निर्भर है जी जी हम पर।
आप ही निर्भर है जी जी हाँ। मतलब
अच्छा, ये बताइए क्या बना रहे हैं हम?
आज आपके लिए हमने पुट्टी ला रखी है, ये इसको बनाएंगे आपके लिए।
ये तो है आंत, यानी कि इंटेस्टाइन जो है बकरी बकरी की।
बकरी बकरी की जी।
ओके,
शेपर्डिंग कम्युनिटी में अगर गोट को बुचर किया जाता था तो आ, उसके हर पार्ट को यूज किया जाता था। कुछ चीजें तभी की तभी बन जाती थी, जैसे मीट भात, मीट मटन करी और भात। फिर बाकी के पार्ट्स के हम आ, अचार बनाते थे और कुछ कुछ चीजें जो है वो हम सुखा देते थे ताकि हम उनको विंटर में यूज कर सके या जब हमें मीट ना मिले तो उनको यूज कर सके।
तो ये है एक नोमैडिक और हंटर गैदरर अगर आप इसे बोलें, या नोमैडिक जो ट्राइब्स होते हैं वो जो जानवर है वो उसका पूरा प्रयोग करते हैं, हर हिस्से का प्रयोग करते हैं। और आज हम उसका जो इंटेस्टाइन है यानी कि आंत, उसकी एक रेसिपी बनाएंगे।
जी जी।
नाम क्या है इसका?
आंध्रे आंध्रे।
अच्छा, आंध्रे। तो आज हम बनाने वाले हैं एक रेसिपी जिसका नाम है आंध्रे।
जी आंध्रे आंध्रे।
चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले बताइए क्या करना है?
ओगला बनाना, पहले ओगला बनाना है।
ओगला बनाना है।
जी जी।
तो ये ओगला का आटा है, बनाइए,
अब पानी डालना इसमें, इसमें पानी डालना।
डालिए डालिए।
ओगला एक लोकल ग्रेन है जिसका आटा बनता है। उसकी जगह में आप फाफरा भी यूज कर सकते हो या कोई भी जो लोकल ग्रेन मिलती है उसको यूज कर सकते हो। Typically this practice has existed कि आप कोई भी सीरियल का स्टफिंग बना के इन इंटेस्टाइन्स में स्टफ करके आप उसको ड्राई कर सकते हो।
अब हम इसे फ्लेवर करेंगे, मतलब थोड़े से इसमें मसाले, थोड़े से फ्लेवर्स इसमें भरेंगे, टेस्ट डालेंगे।
जी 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 जी।
तो खूब सारा जीरा पाउडर, धनिया पाउडर
मिर्च पाउडर सारा ये मिक्स तब बनेगा, टेस्टी बनेगा बढ़िया ये
जी, हाँ बिल्कुल जी बिल्कुल, नमक। तो बहुत ही पतला यहाँ पे इसकी एक, एक मिक्सचर बना है,
जी। अब ये जीरा लहसुन पीसना पड़ेगा, तो इसको पीसेंगे, अब पीसना पड़ेगा इसको, इससे टेस्टी और बनेगा बढ़िया लहसुन से जीरे से जी।
ठीक है। हाँ हाँ बहुत बहुत ये हो गया जी बिल्कुल।
बिल्कुल हो गया
हाँ, तो हमारा ये जो मिश्रण है ये तैयार हो चुका है।
करे शुरू जी
हाँ शुरू करिए सर। अब हाथ में आप इसको भरोगे।
जी जी जी
चलिए जी, अब हम इस मिश्रण को हाँ तैयार करते हैं हाथ में भरने के।
तैयार करना है जी जी जी।
तो तब तक क्या मैं ये आग वाग जला दूं?
आप आग जला दो तब तक।
हाँ, अमेजिंग।
हाँ जी प्रधान जी, हो गया ये बड़ी बढ़िया से।
जी
हाँ हाथ भर चुके हैं।
जी बिल्कुल क्लियर साफ हो गए बिल्कुल जी,
तो आंत अब बिल्कुल तैयार है पकाने के लिए। इसमें हमने वो मिश्रण भर दिया है, पानी भी गर्म हो गया अच्छी तरह से।
बिल्कुल पकाने जी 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 पूरा हो गया जी जी।
चलिए अब बारी है इसे हाँ डाल के पकाने की।
डालने की
अब कितनी देर लगेगा पकने में ये लग रहा?
लग जाएंगे दस मिनट करीब।
दस मिनट बस।
जी जी हाँ,
चलो जी, तो हम अपने आंद्रे को
ढक देते हैं अब। जी जी जी
ढक देते हैं।
आंतरा एक लॉस्ट रेसिपी इसलिए है क्योंकि अब उसको बनाया नहीं जाता। काफ़ी रीजंस है। एक तो मेकिंग प्रोसेस थोड़ी लंबी है, टेक्निक्स थोड़े डिफ़िकल्ट है, बट एक ये भी है कि अब हमको सुपरमार्केट से रेडीमेड चिकन मटन मिल जाता है, तो हम पूरा एनिमल बुचर नहीं करते हैं घर पे टिपिकली। ऑल्सो एस्पिरेशनल टेंडेंसीज भी आ गई हैं, तो ये होता है कि आ, ये जो ओफाल होता है, आंथरे, गुर्दे, कलेजी, ये चीज़ें जो है आज हम उनको इतना अच्छा नहीं मानते, तो उसको हमने खाना बंद कर दिया है। आ, अच्छे कट्स जो रान होता है वही खाते हैं, बूचर से हम वही खरीदते हैं। जो छोटे छोटे कट्स होते हैं या जो लेसर कट्स कहते हैं वो हम खरीदते नहीं हैं और इस्तेमाल नहीं करते।
तो हमारा ये जो आंद्रे है ये पिछले पंद्रह से बीस मिनट से पक रहा है पानी में, और अब हम इसे चेक कर लेते हैं।
जी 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 हाँ, चेक कर लेते।
हाँ चेक कर लें इसे, देखते हैं कि हो गया कि नहीं।
जी जी जी
चलिए खोलिए।
ये पक चुका है जी, बिल्कुल हो गया, ये पक चुका है ये।
हाँ
जी जी तैयार है ये।
बिल्कुल तैयार है। ये पूरी तरह से जो आंत है ये गल चुका है, तो इसका मतलब है अब ये तैयार है।
जी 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 इसको निकालना पड़ेगा, काट।
अब हमने बस इसे निकाल के और काट के फिर इसे टेस्ट करना है, करेक्ट?
जी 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 निकाल दें।
चलिए निकालिए सर। हाँ वो आ रहा है थोड़ा सा आपका मसाला और लहसुन, लेकिन डेफिनेटली ये एक ऐसी रेसिपी है मेरे ख्याल जो सबके बस की बात नहीं है।
लहसुन हाँ।
और इसका जो टेस्ट भी है ये बिल्कुल पहाड़ों का ही है, बिल्कुल जिसे बोलते हैं जंगलों का जो टेस्ट होता है ना, ऐसा खाना है ये।
जी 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 जी
मतलब जिसे आप कह सकते हैं सर्वाइवल फूड। मतलब जब सर्दियों का टाइम होता है, जब पहाड़ों में लोग होते हैं, वहां पे जिंदा रहने के लिए उन्हें क्या क्या नहीं करना पड़ता, और उसमें से एक एक डिश है आंद्रे।
जी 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 ये जी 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 आंध्रे जी
वाह, thank you, आपका भी धन्यवाद सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी धन्यवाद आपको।
आंद्रे।
यहाँ पहाड़ों के बीच इतिहास की गूंज काफी तेज है। शहरों से दूर इन वादियों में अब भी बीता हुआ कल खिलखिलाता है। हमारा यहाँ आना और कुछ Lost Recipes बनाना एक कोशिश है इस कल को महसूस करने की, इसे रोके रखने की और साथ ही साथ कई खूबसूरत यादें ले जाने की।